दोस्तों क्या आप जानते हो, USA में lower class के लोग हर साल 400 डॉलर यानि इंडियन करेंसी के हिसाब से 30,000 रुपिये लोट्री टिकेट में खर्चा करते हैं और साल के कोई भी टाइम वो लोगों के पास कोई भी सेविंग्स नहीं होती इन फैक उन में से आदे लोगों के पास emergency के लिए 400 डॉलर भी बचे नहीं होते अब आप मुझसे कहोगे कि वो लोग लोग लोट्री टिकेट में खर्चा करने की जगा उन पैसों को सेफ क्यों नहीं कर लेते लेकिन उनके हिसाब से उनकी life और उनकी financial condition सिर्फ और सिर्फ वो लोट्री ही बदल सकती है मतलब luck और उनको लगता है कि वो hard work करके कभी अमीर नहीं बन सकते उनको ऐसा लगता है कि अमीर बनना मतलब lucky होना तो basically वो लोट्री टिकेट्स उनको उमीद और सपने दिखाती है अब दोस्तो आप मेंसे बहुत लोग कहोगे कि यह कितनी फाल्तू सोच है क्योंकि हमें पता है लोट्री जीतने के chances कितने कम होते हैं और अपनी life को पूरी तरह लोट्री टिकेट्स पे छोड़ देना मतलब करोडों में से एक आदमे को success मिलेगी तो क्या बाकी सारे लोग वैसे ही गरीबी में जीएंगे लेकिन दोस्तों interesting बात यह है कि अगर आप उन लोग को समझाने जाओ तो वो उल्टा आपको बेवकुफ समझेंगे और शायद वो लोग आपको गलत बोलके रिटन में आपको बुरा फील करा देंगे जबकि आप तो उनकी मदद करने के लिए बोल रहे थे दोस्तों इसी लिए ये बुक से हमें कुछ ऐसे important lesson सीखने मिलते वो ये कि हम इनसान logical नहीं है हम psychological है क्योंकि दोस्तों सबको यही लगता है कि आज की तारिक में वो एकदम perfect फैसला ले रहे अपनी life के लिए लेकिन फिर भी जब कुछ साल गुजर जाते और जब लोग पीछे पलेट कर देखते तो वो यही सोच थे कि काश उन्होंने कुछ ऐसा कर लिया होता तो उनकी life कुछ और होती और दोस्तों जब बात financial decisions की आती है तो चाहे वो अमेरिका के lower class के income वाले लोग हो या इंडिया की middle class या दुनिया में कोई भी अमेर इंसान हम जादतर फैसले emotions यानी जजबात के basis पर लेते जैसे डर या लालच और फिर उसको logic से justify करते कि हमारा फैसला logically बिल्कुल सही है दोस्तो इसकी एक वज़े ये होती है कि हमें कुछ चीजे कुछ सालों बात सीखने मिलती है जो हमें पहले सीख लेनी चाहिए थी इसलिए दोस्तो आज मैं कुछ ऐसे important lessons इस book से share करने वाला हूँ जो हमारी psychology और mindset से related है जिसके वज़े से हम जाने अंजाने में गलत फैसले लेते हैं जिसको आज सुदार कर आप जल्दी financially free हो सकते हो तो दोस्तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस channel में नए हो तो आप इस channel को subscribe कर सकते हो और bell icon को press कर देना ताकि आप ऐसे important videos मिस ना कर दो तो चलिए शुरू करते lesson number one true wealth is what you don't see दोस्तो एक तरफ होती है luxury cars बड़ी असा घर इंस्टा पे vacation के photos दोस्तो ये सब चीज़े हमें clearly दिख रही है और दूसरी तरफ उस घर का या car का loan का EMI उस आदमी के office का stress और उसकी stress के वज़े से उसके घर के रोज के fights ये सब चीज़े हमें नहीं दिखती तो जो हमें दिखता है वो अक्सर पूरा पिक्चर नहीं होता है लेकिन जाने अंजाने में ये चीज़े हमें गलत तरीके से सोचने पर मजबूर करती है कि जब भी हम किसी अमीर आदमी को देखते जैसे उसके पास कोई luxury car हो या कोई vacation पर गया हो तो हम भी यही सोचते कि काश मेरे पास भी इसी car होती काश मैं भी इसी जगा गुम पाता ये कितनी must life है अब हम यह नहीं सोचते कि वो लोग की life actually में must है या नहीं हम उन लोग की life से सिर्फ flashy और इसी bright चीज़े ढून के पिक करते और दोस्तो हमें ये चीज़ याद रखनी चाहिए कि जिस वज़े से उस आदमी ने कार ली थी कि लोग उसकी इज़त करेंगे लेकिन actually में लोग उसकी नहीं बलकि उसकी कार की इज़त कर रहे है दोस्तो क्योंकि जब भी हमारे सामने से कोई कार गुजरती है अगर आपके पास दुनिया की सारी दौलत है लेकिन उसको enjoy करने का time नहीं क्योंकि आप पूरा time office में busy रहते हो और उस काम को आप पसंद भी नहीं करते तो आपके इतने अमीर होने का फाइदा क्या दोस्तो इसलिए इस book के author हमें ये कहते है कि दूसरों को दिखाने के लिए खर्चा करना मतलब गरीब होने का सबसे simple और आसान तरीका है और अमीर रहने का सबसे मुश्किल तो अगर आप किसी आदमी के पास कोई अच्छी कार देखते हो जैसे मान लो वो 50 लाग रुपे की है तो आप उससे ये नहीं पता लगा सकते कि वो आदमी actually में wealthy है या नहीं लेकिन उससे हमें ये चीज़ ज़रूर पता चलती है कि उसके धन में से 50 लाग रुपे कम हो गए है दूस्तो मान लो आपको एक कार खरीदनी है और उसका प्राइज है 12 लाग रुपे तो आपके पास अभी 3 options है पहला आप 12 लाग रुपे पे कर दो दूसरा अगर आपको उतना खर्चा नहीं करना तो आपको इस सस्ती कार ढून लो तीसरा किसी दूसरे आदमी की कार चुरा लो अब दूस्तो 99% लोग कार चुराने वाला option नहीं चुनेंगे क्योंकि उन्हें पता है कि फिलाल तो कार मिल जाएगी लेकिन उसके बदले आगे जाके futures में जो problems होगी वो बहुत जादा हो सकती है तो उसके benefits जो हमें clearly दिख रहे है वो उसकी नुकसान से काफी छोटे जो फिलाल नहीं दिख रहे है लेकिन अगर कोई आदमी गाड़ी चुराता है तो हम उसको यही कहेंगे कि उसने गलत फैसला लिया फिर चाहे उसको कोई सदा मिले या नहीं मिले क्योंकि हमें ऐसी चीज़े दिख रही है जो उस आदमी को नहीं दिख रही इसी लिए हम 99% लोग गाड़ी को चुराना नहीं पसंद करेंगे फिर बले हम कोई सस्ती या सेकेंड एंड कार ढूंड लेंगे क्योंकि हमें पता है नथिंग इस फॉर फ्री उसी तरह जब आपको अमीर बनना है और इन्वेस्टिंग से अपने पैसो को ग्रो करना है तो आपके पास दो आप्शन है या तो आप अपने पैसो को ऐसी जगा इन्वेस्ट करो जहां आपको सबसे ज़ादा लॉंग टम फाइदा होगा यानि अच्छा रिटरंस मिलेगा जैसे ऑथर कहते हैं इंडेक्स फंड में या डिरेक्स टॉक्स में लेकिन उसके लिए आपको उसको सीखना पड़ेगा उसका प्राइज वही है और ये प्राइज आप डॉलर्स या रुपीज में नहीं पे करोगे बलकि doubt, uncertainty, थोड़ा time देखे उसके बारे में seeker पे करोगे लेकिन उसके बदले में आपका future bright होगा और दूसरा option ये है कि आप अपने पैसो को कोई safe जगा पर रख दो जहां आपको ज़्यादा रिटरंस नहीं मिलेगा लेकिन आपके पैसे safe रहेंगे जैसे bank FD में या gold में तो उससे आपको safety तो मिल जाएगी लेकिन उसके बदले में आपको उतना profit नहीं मिलेगा और वही उसका price होगा तो इसी तरह ये option में आप खराब रिटरंस लेकर इसका price पे करते हो अब जोस्तो यहाँ पे सच बात ये है कि maximum लोग ये दूसरा option चुनते जिसको Morgan Housel इस book के author कार चुराने वाले option जैसा कहते और उसका simple reason ये है कि बहुत से लोग अपने घर के लिए अपने घर के decoration के लिए vacation पे जाने के लिए खाना खाने के लिए बहुत सारा खर्चा करते लेकिन अपने आप पर invest करने के लिए इतना खर्चा नहीं करते क्योंकि अपने आप पर invest करने का price उन्हें clearly दिख नहीं रहा और उन लोग के लिए वो दिखाने वाली चीज़ ज़ादा important है जैसे घर, गाड़ी या फिर fixed deposit का fixed interest और आपके रोज के boring investments जैसे stock market या index fund से आपको अपना future इतना clearly दिख नहीं रहा इसलिए लोग यो option चुनते नहीं है उसी तरह जिस तरह कार चुराने वाले को उस कार की चुरानी की असली कीमत नहीं दिख रही और दोस्तों author यहाँ पे हमें एक important बात कहरे कि growth is driven by compounding which always takes time but destruction is driven by single points of failure which can happen in seconds यानि आपके पैसे धीरे-धीरे करके grow होते compounding के थुरू लेकिन बरबादी रातो रात हो सकती है lesson number 3 getting wealthy versus staying wealthy दोस्तों अमीर बनने के बहुत सारे तरीके होते लेकिन गरीब होने का एक ही तरीका है पैसों को बराबर handle नहीं करना और उसको जाधा से जाधा खर्चा करना और इसी लिए author हमें कहते है कि अमीर बनने से जाधा मुश्किल अमीर रहना है जब आदमी के पास पैसा नहीं होता है तो उससे control करने की कोई जरूर नहीं है क्योंकि उसके पास पैसा ही नहीं है इसलिए आज दुनिया के 90% से भी ज़्यादा अमीर लोग self-made है और दुनिया के 70% से भी ज़्यादा lottery winners 10 साल के अंदर वापिस से गरीब बन जाते तो इसलिए आपको हमेशा एक survival mindset रखना चाहिए जिसके लिए आपको तीन चीजों की जरुत होती है सबसे पहला aim to be financially unbreakable मतलब आप अपने आपको mentally और financially इतना strong बना दो कि market cycle से आपको कुछ फरकी ना पड़े जब आप real estate या gold में invest करते हो तो आपको पता है कि इसमें भी market cycles होते है और इसका भी price fluctuate होता है और जब price गिरता है तो हम उसे बेचते नहीं है हम और ज़्यादा खरिदते है उसी तरह हमें यही logic use करना चाहिए stock market और mutual fund में कि आपको market cycle से डरना नहीं है आपको उसे अपने benefit के लिए use करना है दूसरा a good plan leaves room for error यानि आप जब भी कोई planning करते हो तो उसमें इस बात पे भी गौर करो कि अगर वो investment plan के मुताबिक नहीं होता है तो आप क्या करोगे यानि आपका plan B क्या होगा और investing की दुनिया में हम इसी लिए एक portfolio create करते 10-15 companies का और emergency fund side में रखते तीसरा be optimistic about the future but paranoid about your obstacles to success यानि आपको future को लेके हमेशा optimistic और positive रहना चाहिए अच्छी सोच रखनी चाहिए लेकिन हमेशा अपनी current success को लेकर alert और साफदान रहना चाहिए क्या उसमें कोई खतरा तो नहीं है जैसे author ने हमें यहाँ पे दो interesting example दिये सबसे पहला Ronald Reid का आप ये नाम google करके search कर सकते हो अपको या आदमी चोटी मोटी नौकरी से इतने सारे पैसे कैसे जमा कर सकता है तो उसका answer है savings और investing की आदत डाल की और दुसरी तरफ दुसरा example है Richard Faskon का जो दुनिया के सबसे top college Harvard University से पढ़ाई करता है दुनिया के सबसी top companies Mary Lynch में काम करता है और एक अच्छी post पे executive बनता है लेकिन उसने करजे की और खर्चा करने की इतनी आदत डाली जिसकी वज़े से 2008 में उसे bankruptcy डेक्लायर करनी पड़ी दोस्तो गरीबी से बुरी चीज क्या होती है वो ये कि आप अमीर बने और फिर वापिस गरीब हो गए तो इसलिए अगर आप अपने दम पे 10 लाग रुपे इन्वेस्ट करके उसे मैनेज नहीं कर सकते तो आप 10 करोड रुपे मैनेज नहीं कर सकते और इससे हमें ये चीज़ पता चलती है कि आपकी सबसे बड़ी प्रॉबलम कम पैसा नहीं है आपकी बड़ी प्रॉबलम ये है कि आपको पैसा मैनेज नहीं करना आता क्योंकि गरी एक वो जो सेव करते, दूसरे जिने लगता है वो सेव नहीं कर सकते और तीसरे जिने लगता है उनको सेव करने की ज़रूती नहीं। I'm sure आप तीसरी कैटेगरी में नहीं आते हो क्योंकि आप ये वीडियोस देख रहे हो। दोस्तों हम सेविंग्स के बारे में बहुत सुनते, आपको बचपन से आपके पैरेंस ने कहा होगा कि पैसे सेव करा करो, लेकिन ये सेविंग्स इतनी इंपोर्टन क्यों है। क्योंकि हर एक रुपया जो आप सेव करके इंवेस्ट करते हो, वो आपका फ्यूचर का वो टाइम खरीता है, जो शायद किसी और ने खरीत के रखा था। तो इसलिए, ऑथर के इसाब से, अगर आपकी सेलरी कम भी हो, तो भी आप अमीर बन सकते हो, लेकिन अगर आप सेविंग्स करते ही नहीं हो, तो आप कभी अमीर बनोगे ही नहीं। Lesson No.5 और सबसे Important, Morgan Housel के Life Tips सबसे पहला, अपने सारे Financial Decisions independently लो, ये सोचके नहीं कि मुझे किसी को दिखाना है, या किसी ने किया था, इसलिए मुझे भी करना है Advice No.2, Live Below Your Means क्योंकि सबसे बुरी चीज़ अगर आप कोई कर सकते हो, तो वो ये है कि आप अपने Future की कमाई को आज ही खर्चा कर दो और चोटी मूटी चीज़ों में जो रोज होती है, और इससे आप Healthy भी रहोगे, Wealthy भी रहोगे और Wise भी रहोगे Advice No.4, Maintain 20% of Cash as Emergency वो इसलिए क्योंकि जब भी Stock Market में Crash होता है, तो आपको अपने Investment को कम पैसे में बेचनी की ज़रूद नहीं पड़ेगी, आप अपना Emergency Fund यूज कर सकते हो Advice No.5, The First Rule of Compounding is to Never Interrupt it Unnecessarily आपकी Actual Wealth, Long Term Investing से ही ग्रोगी, Compounding के थूँ, लेकिन उसकी Condition यह है कि आप उसे बिना रोक्टों के Compound होने दो Advice No.6, Every investor should pick a strategy that has the highest odds of successfully meeting their goals और author के एसाब से, Index Fund लोग के लिए सबसे Best Choice है Advice No.7, Three Key Elements of Housel's Approach A High Savings Rate, Patience and Long Term Optimism क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोग सपने देखते कि उनको करोड़ पती लोगों वाली life जीनी है दुनिया में बहतरीन जगा गोमना है लेकिन एक्चुली में उनके बोलने का मतलब यह होता है कि उनने करोड रुपया खर्चा करना है जो उनकी कही हुई बात से बिलुकुल opposite है क्योंकि अगर आप अपना करोड रुपया खर्चा कर दोगे तो करोड़ पती कैसे कहला होगे तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो से कुछ सीखने मिला तो इस चैनल Invest Mindset को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आकोन को प्रेस कर देना ताकि आप ऐसे important वीडियो मिस ना कर दो और जोस्तों comment के जरीए आप मुझे बता सकते हो कि मैं next वीडियो कौन सी topic पर बनाऊ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे like करिए नहीं पसंद आया तो dislike करिए अपका valuable time देने के लिए thank you and goodbye